तो दोस्तों यहाँ पे कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जिला Sultanpur की तरफ से जो आपकी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय संविदा शिक्षक भर्ती हुई थी तो उसका फाइनल सिलेक्शन लिस्ट जारी हो गया है, कट ऑफ जारी हो गया, किसका किसका नाम है वो भी आप देख सकते हैं। तो मैं आपको डिटेल में दिखाने वाला, जैसा कि आप नीचे यहाँ पे देख पा रहे हैं सीधे मेंशन किया गया है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में रिक्त पदों पर चयन हेतु प्रकाशित विज्ञप्ति में प्राप्त आवेदन पत्रों के आधार पर अर्हता एवं अनर्हता का निर्धारण करते हुए अभ्यर्थी की सूची तैयार की गई है, जिसका मूल अभिलेख से मिलान, काउंसलिंग तथा रसोइयों को पदों पर साक्षात्कार दिनांक चार दस दो हज़ार तेईस को प्रातः ग्यारह बजे विकास भवन सभागार Sultanpur में किया गया था। यानी कि दोस्तों चार अक्टूबर को इसका दोस्तों हुआ था, ठीक। जिसमें निम्नलिखित अभ्यर्थियों का चयन उनकी मेरिट के आधार पर तथा रसोइयों के पदों का साक्षात्कार में चयनित अभ्यर्थियों की सूची जनपद की एनआईसी की वेबसाइट पर उपलब्ध है। ये मैंने उसी वेबसाइट से डाउनलोड किया है। अगर आप भी घर बैठे डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो अभी मैं बताऊंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में संविदा आधारित शैक्षिक कर्मियों की मेरिटवार चयन सूची। अगर आपका इसमें नाम नहीं है, आपने काउंसलिंग में आप प्रतिभाग की थी, कोई दिक्कत प्रॉब्लम है तो पहले आप यहाँ समझ लीजिए, कट ऑफ देख लीजिए, उसके बाद ऑब्जेक्शन आप कर सकती हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे कैंडिडेट का नाम है शिखा, पिताजी का नाम है सत्यनारायण, फुल टाइम टीचर रहेंगी ये। मैथ से इनका जो कट ऑफ है देखिए छप्पन दशमलव जीरो छः कट ऑफ गया है, क्लियर है। उसके बाद नीचे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अपूर्वा सिंह है, पिताजी का नाम है Ashok Kumar, full time teacher math के लिए है, पचपन दशमलव पाँच आठ गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगला है उजला श्री, ठीक है, आ, इनके पिताजी का नाम है शोभनाथ और फुल टाइम टीचर है मैथ के लिए, इनका है अड़तालीस दशमलव एक पाँच, ठीक है। इस पर कैटेगरी देख लीजिएगा, कैटेगरी वाइज भी हो सकती है, जल्दबाजी मत करिएगा, ठीक है। नीचे की तरफ देखेंगे, यहाँ पे देखिए आप, आपका अगला है समा परवीन, पिताजी का नाम है Abdul Rashid, full time teacher science के लिए हैं, चौवन दशमलव छः सात में इनका सिलेक्शन हुआ है, ठीक। उसका देखिए माधुरी हैं, पिताजी का नाम Ram Naresh, full time teacher Hindi के लिए है, चौंसठ दशमलव जीरो आठ कट ऑफ गया है, ठीक है। उसका देख लीजिए अर्चना कुमारी हैं, रामकृष्ण पिताजी का नाम है, फुल टाइम टीचर इंग्लिश के लिए है, तिरपन दशमलव चार सात कट ऑफ, ठीक। फिर देखिए अगला आपका है उत्कर्षा सिंह, ठीक है, इनका पिताजी का नाम है Satyendra Pratap Singh, full time teacher English के लिए है, इक्यावन दशमलव आठ तीन। फिर यहाँ पे देखिए अमृता ए के गुप्ता पिताजी का नाम है, full time teacher social science में जो सेलेक्ट हुए हैं तिरपन दशमलव दो चार, ठीक है। अगला देखेंगे नीचे की तरफ एक और आपका है Antima Yadav, Nath Yadav full time teacher social science में पचास दशमलव आठ चार, ठीक है। नेहा आपकी हैं, इनका कंप्यूटर टीचर में सेलेक्ट हुआ है, बावन गई है कट ऑफ। और नमिता सिंह फिजिकल एजुकेशन के लिए तिरपन दशमलव जीरो सात, और यहाँ पर रचना सिंह फिजिकल एजुकेशन के लिए तिरपन दशमलव जीरो एक। तो ये इस तरह से कट ऑफ गया। तो ये जो आपका कट ऑफ है इसमें जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी सभी का कट ऑफ है, है ना। तो कंफ्यूज मत होइएगा, अपने हिसाब से देख लीजिएगा। अब देखिए आगे की तरफ बात करेंगे, यहाँ पे रसोइया के लिए किसका किसका सिलेक्शन हुआ है। रीता देवी श्री राम, पिताजी का नाम है, मुख्य रसोइया, संतोष कुमारी श्री हरिराम यादव सहायक रसोइया और सुनीता सहायक रसोइया। तो इन लोगों का जो है फाइनल सिलेक्शन हुआ है। अब अगर आपको ये देखना है कि किस कैटेगरी की कितनी कट ऑफ गई थी तो चैनल पे जाइए, पुराना वीडियो आपको मिल जाएगा, उससे मैच कराइए और फिर उसके बाद आप देखिए कि इनमें से जो है ये कौन किस कैटेगरी का है, कितनी सीट कहाँ से थी। तो फाइनल सिलेक्शन है आपका दोस्तों जिला Sultanpur का, ठीक। तो इस तरह से ये रही आपकी अपडेट। अगर आपने इसके लिए अप्लाई किया था तो आप भी यहाँ पे रीचेक कर सकती हैं, कट ऑफ वगैरह भी आप अपना देख सकती हैं कितने गए किस सब्जेक्ट में, ठीक है। चलिए अब वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि अदर जिलों की जैसे ही आपका रिजल्ट जारी हो हम अपने चैनल के माध्यम से सूचित करें और आपको स्वतः प्राप्त हो जाए, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।